Hello students, welcome in my YouTube channel, जैसा कि आप सबको पता है कि हम लोग NEET की सिरीज कांटिन्यू कर रहे हैं और आज हम चाप्टर 2 को स्टार्ट कर रहे हैं, तो पहला चाप्टर हम लोगों ने पूरी तरीके से कंप्लीट कर लिया था, और उसमें मैंने आपको बहुत सारे कॉंसेप्ट बताया थे टेक्सोनोमी से रिलेटेड, ओके, तो देखें students, हम लोग इस चाप्टर में नमबर 2 है, NCRT का ये, क्लास 11 की NCRT है, बालोजिकल क्लासिफिकेशन, मैंने आपको बताया था, कि जब हम लोग टेक्सोनोमी की बात करते हैं, तो सबसे पहले हम लोग आइडेंटिफिकेशन की क्लासिफाइ कर देते हैं, क्लासिफिकेशन कर देते हैं, तो बात करनी है हम लोगों को इसमें बहुत सारे kingdom की kingdom monera, kingdom protesta, kingdom fungi, kingdom planty और kingdom anipelia, तो देखें आद जो हम लोग modern सिस्टम पढ़ते हैं, वो बेसिकली 5 kingdom classification system है, लेकिन हम लोग जब biology में study करते हैं, तो हम लोग 2 kingdom classification system से जो हमारे classification था, उसको अगर हम लोग एक line में बोलें कि जो Aristotle थे, he was called as the father of biology, और यहां पर क्या हुआ, हम लोगों ने morphological characters के basis पे classify किया plants को, कि वो trees हैं, कि shrubs हैं, कि herbs हैं, ठीक है, animals को भी उनके basis पे divide किया, कि जिनके पास red blood है, और जिनके पास red blood नहीं है, उनको भी हम लोगों ने further classify किया, अगली बात हमारे आती हैं, कि जो lineus थे, कार्ल lineus, उन्होंने two kingdom classification system दिया, और basically उनका focus था plantae और animalia के बारे में, So students, हम लोग आज की class में kingdom monera को खतम करेंगे, मैं सारी classes point wise चलूँगी, एक kingdom monera, इस chapter 2 from look 6 part में divide करके पढ़ेंगे, So बात करेंगे kingdom monera को detail में, यहाँ पे देखें, यह जो system था, two kingdom classification system की एक बहुत बड़ी कमी थी, कि यह system distinguish नहीं कर पाया था, ना प्रोकेरियोर्ट्स और यूकेरियोर्ट्स को, ना तो यह unicellular, multicellular के देशस में कर पाया, ना ही photosynthesis और non photosynthesis, So यहाँ पे जो classification किया गया था, plants और animals का, वो बहुत easy और बहुत आसानी से कर दिया गया था, लेकिन बहुत सारे number of organism इस category में नहीं आते थी अनकी category में, तो जो two kingdom classification system था, used for long time was found inadequate, कहने का मतलब है कि जो two kingdom classification system था, वो पूरी तरीके से accept नहीं हो पाया, क्योंकि हम लोग ने बहुत ही कम चीज़ों को लेके classification को कर दिया था, आगे हम लोग समझते हैं, आगे के point में जो gross morphology है, यह हम बात करें cell structure की, nature of wall की, mode of nutrition की, water traffic है की, heterotropic है, habitat कैसा है, method कैसा है, reproduction का, तो evolutionary relationships कैसी है, तो classification system को लाया गया, और बहुत सारे changes लाया गया, इसमें plants और animals को, और बहुत सारे characters पे निको classify किया गया, तो देखे, NCRT का यह chart है, table 2.1, यह table बहुत कुछ कह रही है, students, और आप इस table को बहुत ही ध्यान से समझे, देखे, यह table क्या कह रही है, मैं यहाँ पे different color use कर लेती हूँ, kingdom monara को मैंने आपको बोला कि मैं starting से आपको बताऊंगी, देखे, kingdom, जो five kingdom classification था, वो सबसे पहले आप याद करेंगे, kingdom monara, kingdom protista, kingdom fungi, kingdom plantae and kingdom anemia, तो सबसे पहले हम लोग को आज के class में monara के बारे में पढ़ना है, देखे, जो monara kingdom था, यहाँ पे basically कैसे थे prokaryotes, और मैंने आपको पहली class में अपनी बताया था, कि जो prokaryotes होते हैं, वो गरीब cells हैं, उनके पास कोई भी cell organelles नहीं है, एक छोटा सक घर है, कमरे नहीं हैं उनके पास, बिकुल आप prokaryotic cells को एक जोपड़ी समझ के हमेशा याद करेंगे, यह एक हट से compare करेंगे, और जो eukaryotic cells हैं, उनके पास बहुत बड़ा महल है, क्योंकि महल में क्या होते हैं, बहुत सारे कमरे होते हैं, drawing room, racing room, bedroom, kitchen, लेकिन prokaryotes में तो विचारे के पास एक ही कमरा है, उसी में उसने क्या करा हुआ है, सारा काम करा हुआ है, तो काम उतना अच्छे से नहीं हो पा रहा है, क्योंकि छोटा घर है, तो हम लोग इसको डिटेल में पढ़ चुके हैं, prokaryotic और eukaryotic cell को, cell wall के अगर बात करें, तो cell wall यहाँ पे non-cellulose की होती है, आपको पता है, जो plant cell होते हैं, उनमें cellulose present होती है, cell wall में, यहाँ पे जो nuclear में membrane है, वो भी absent है, क्योंकि मैंने आपको बताए, यह prokaryotes है, यह prokaryotes में जो nucleus होता है, वो well differentiated नहीं होता है, body organization के अगर हम लोग बात करें, तो यहाँ पे cell level मिलेगा, आपको पता है कि cell is the basic unit of life, और cell से ही हम लोग आगे बढ़ते हैं, tissue, tissue से बनाते हैं, organ, organ से organ system, organ system से body, body से individual, so यह सारी कहानी हम लोगों को यहाँ पे नहीं मिली kingdom monera में, cellular level of organization मिला, अब हम लोग बात करते हैं, mode of nutrition की, आप सभी को पता हैं, यह autotrophic थे, अपना food खुद से बनाते थे, chemo synthetic और photosynthetic दुनों तरीके के थे, heterotrophic भी थे, hetero का मतलब यह saprophytic थे और parasitic थे, चलिए students वोड़ा समय आपको ब्रीफ कर देते हूं कि chemo synthetic और photosynthetic क्या होते हैं, so photosynthetic वो होते हैं, जो अपना food बनाते हैं, in the presence of light and chlorophyll, लेकिन chemo synthetic organism वो हैं, जो chemicals को use करते हैं, food की manufacturing के लिए, उनको light से कोई मतलब नहीं होता है, बात करते हैं, saprophyt की, तो saprophyt basically अपने food के लिए dead and decaying organic matter पर depend करते हैं, they are basically depends on dead and decaying organic matter, next point आदा है हमारे पास parasitic, तो parasitic basically वो organism है, जो अपना food दूसरे के उपर depend है, host की body पर depend है, और वहीं से अपना पुरा का पुरा food ले रहा है, तो सारे kingdom classification, जो five kingdom classification system था, वो एक scientist थे, जिनका नाम था, अरच विटेकर उन्होंने 1969 में दिया, और इन्होंने यहाँ पे kingdom monara, protesta, fungi, planti और एनिनेलिया को बताया, ठीक हैं, तो यहाँ पे देखिए हम लोगोंने सारे kingdom को one by one, इस NCIT में जब आप पढ़ेंगे तो आपको kingdom monara के बारे में पूरी details मिलेंगी, और बहुत ही छोटा kingdom है, यहाँ पे bacterias, archibacteria हाला कि छोटा है, लेकिन बहुत important है आपके competitive point of view से, बहुत सारे questions नीट के यहाँ से आते हैं, you bacteria, archibacteria, तो किसी भी examiner का favorite topic होता है, जब भी वो question paper बनाने बैठता है, तो students आप बहुत ही यहाँ पे focus करके NCRT को पढ़ेंगे, जो भी NCRT का classification system है, तो हम लोग आगे continue करते हैं, तो हम लोग आगे continue करते हैं, तो हम लोग आगे 3 domain system आया, और वाब में 5 kingdom classification के बाद 6 kingdom classification system भी आया, क्लासिफिकेशन सिस्टम पहले हम लोग ने bacteria, blue green bacteria, जिनको हम लोग साइनो बैक्टिरिया बोलते हैं, फंगी और mosses की based था, ferns, gymnosperms, and angiosperms को plants में रखा गया, and the character that unified the whole kingdom was that the organism including they have cell wall in their cells, और इसको place किया गया एक साथ, widely differed in other characteristics, for example, यहाँ पे clamidomonas, spirogyra, इनको place किया गया एक साथ, ओके, और जो fungus की cell wall थी, वो बनी हुई थी, kytin की, यह point आप याद रखेंगे, kytin एक mucopolysaccharide है, आगे बढ़ते हैं हम लोग इसी continuation में, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, अब हम लोग kingdom monara, kingdom monara, जैसा कि आप सभी को पता है, यह prokaryotes थे, microorganism थे, यहाँ पे bacteria basically मिल रहे थे, ठीक है, extreme habitats में रहते थे, यह तो बहुत ज़दा temperature होगा, यह तो बहुत कम temperature होगा, extreme conditions में रहते थे, तिनकी यह खास बात है, और यहाँ पे जो bacteria की shape है, बहुत ही important है, देखे, vibrio is comma shape, this is like this, and flagellum, flagellum is like this, spirulum is flagella-like, spirulum means, आपने spiral binding देखे होगी, इस तरीके से coiling होती है, spring-like structures, यहाँ पे bacteria को classify किया गया, तो बहुत ही important topic है, इसको आप important mark कर लीजे, archibacteria, this is one of the very important topic for NEET, के लिए और academic exam, दोनों के लिए यहाँ से examiner questions पूछते हैं, आपके bacteria क्या होते हैं, basically the bacteria, these are the bacterias which live in the most harsh habitats, extreme salty, इनको लोग हेलोफाइल्स बोलेंगे, hot springs में भी रहते हैं, thermoacidophiles और methanogens, मार्शी एरिया, जो दलदल एरिया है, वहाँ पर भी मिलते हैं, तो सबसे पहले मैंने आपको पॉइंट बताया है, यहाँ पर क्या है, एक तो यह halophiles है, soil holy condition, जो होगी, वो salty होगी, salt होगे होगे होगे, thermoacidophiles होगे, acidophiles होगे, मार्शी एरियास में मिलेंगे, इसका मतलब यह methane को produce करेंगे, that is CH4, methanogens, methanogenic bacteria भी बोल दिया रहता है, इनको, आरके bacteria जो होते हैं, दूसरे bacteria से different होते हैं, अपने cell wall में, cell structure में, ओके, और जो methanogens से कहां पर मिलते हैं, these are present in the gut of several ruminant animals, such as cow and buffalo, and they are responsible for the production of methane, यहाँ से meat में एक नहीं, बहुत बार question आया है students, आप चाहें तो इस point को star लगा लें, और आप यह super note में लिख सकते हैं, next हम लोग आगे बढ़ते हैं, हमारे पास बहुत important topic बचा है, अभी you bacteria, और you bacteria को complete करने के बाद हमारे पास kingdom protesta है, जिसको कि हम लोग next lecture में लेंगे, हम लोग you bacteria cover करते हैं, देखें यू का मतलब ही होता है true bacteria, इनके पास rigid cell wall है, motile होते हैं तो flagellum होता है, cyanobacteria जो हैं वो blue green bacteria में ही आएंगे, इनके पास chlorophyll A होता है similar to green plants and are photosynthetic, अगर chlorophyll A है, ता मतलब हो photosynthetic, autotrophs हो गए, and the cyanobacteria कैसे होंगे, unicellular होंगे, हो सकता है, colony में रहें, filamentous हों, fresh water भी हो सकते हैं, marine भी हो सकते हैं, and the colonies are generally surrounded by gelatinous sheet, gelatin की sheet मिलती है, and they often form blooms, polluted water में algal bloom कोस कर सकते हैं, some of the organism can fix atmospheric nitrogen, इनके पास एक heterocyst structure होता है, जैसा कि nostrock और enabena, nitrogen fixing bacteria में आते हैं, next point हम लोग चलते हैं, chemo synthetic bacteria, नाम, जैसा नाम वैसा काम, chemo synthetic, chemo का मतलब chemical की presence में यह synthesis करेंगे, और साथ ही साथ कैसे हैं, autotrophic है, इसका मतलब यह अपना food खुद से बनाएंगे, various inorganic substances होंगे, जैसे कि nitrate, nitrite और ammonia, आप लोगों ने mineral nutrition class 11th वाले book में ही, एक mineral nutrition chapter जहां पर हम लोग nitrogen cycle को detail में पढ़ेंगे, कि nitrification क्या होता है, denitrification क्या होता है, और ammonification क्या होता है, तो यह कुछ की important point थे, they play a great role in the recycling nutrients like nitrogen, phosphorus and iron and sulfur also, next बात करते हैं, heterotrophic bacteria की तो most evident bacteria है, majority में यह decomposers हैं, और इनका काफी impact है human affairs में, and they are helpful in making curd from milk, production of antibiotic, nitrogen fixing, N2 fixing bacteria जो आपको मिलेंगे, basically वो leguminacy family के members में मिलेंगे, nitrogen fixing bacteria, तो यह leguminous जो plants होते हैं, वहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, okay, उसके बाद हम लोग अगले point पर आते हैं, some of the pathogens causing कुछ damage भी crop को cause करते हैं, human beings में, animals में, जैसे कि आपने नाम सुना होगा, cholera जो कि एक bacterial disease है, typhoid, tetanus, citrus, kanker, and बहुत सरे diseases हैं, जो कि different bacteria से cause होती हैं, यह जो bacteria हैं, basically reproduce करते हैं by a process which is called as fission, okay, लेकिन unfavorable condition में ही क्या बना लेते हैं, sports बना लेते हैं, and they also reproduce by a sort of sexual reproduction से भी, reproduce करते हैं, by adopting the type of DNA transfer from one bacterium to another. नेक्स बाद हम लोग चलते हैं, students, mycoplasma पे, तो mycoplasma, हम लोग smallest bacteria बोलते हैं, this is also known as poplo, that is PPLO, pleuroneumonia-like organisms, and these are the organisms that completely lack cell wall, इंके पास cell wall नहीं होती है, they are the smallest living cell known, and can survive without oxygen के भी यह survive कर जाते हैं, बहुत सारे mycoplasma ऐसे हैं, जो कि pathogenic हैं, plants में भी और animals में भी, और याद रखेंगे आप, इनको हम लोग PPLO भी बोलते हैं, that is pleuroneumonia-like organism, pneumonia-like, pneumonia में P silent होगा, that is pleuroneumonia-like organism, so आज का class, आज का lecture इतना ही, तब तक आप students, kingdom, protesta को थोड़ा सा go through करिएगा, हम लोग next lecture में कल ही मिलेंगे, मैं कल class नहीं ले पाई, I was not feeling well, as I told you in my video also, so हम लोग कल दोबारा से मिलेंगे, kingdom protesta को continue करेंगे, kingdom monera मैंने पहले, आज ही complete कर दिया, और आप लोग NCRT के एक-एक line को focus करें, it is my suggestion to all my dear students, so इसी उम्मीट के साथ, कल दोबारा मिलेंगे, और start करेंगे kingdom protesta, अब तक के लिए, take care all of you, bye bye,